क्या आप रोवन एटकिंसन को जानते हैं कि आखिर ये कौन है? हमारे ख्याल से ये नाम शायद आपके लिए नया होगा। क्यों, सही बोल रहे हैं ना हम? चलिए आपको एक हिंट देते हैं। रोवन एटकिंसन एक ऐसा कैरेक्टर प्ले कर चुके हैं जो बच्चे से बूढ़े सभी देखना पसंद करते हैं और तो और एक कार्टून कैरेक्टर भी रह चुके हैं। जानते हैं ये कौन है? नहीं समझ पा रहे तो कोई बात नहीं, चलिए हम बता ही देते हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Mr bean की। जी हाँ दोस्तों, हैरान मत होइए, जिस कैरेक्टर को आप Mr bean के नाम से जानते हैं, दरअसल उनका रियल नाम रोवन एटकिंसन है और ये बात बहुत कम लोग जानते हैं। आज शायद ही कोई इंसान ऐसा होगा जो Mr bean को नहीं जानता होगा। ये कार्टून कैरेक्टर कितना फेमस है, इस बात का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि इसका नाम सुनते ही लोगों के चेहरे पर एक अलग मुस्कान ही होती है। खैर दोस्तों, आज हम आपके सामने Mr bean के कुछ ऐसी सच्चाई से आपको रूबरू करवाएंगे जिसके बारे में आज से पहले ना तो आपने कभी सुना होगा ना कभी देखा होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करें, उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, शुरुआत करते हैं Mr bean के सबसे पहले एपिसोड की। आपकी जानकारी के लिए बता दें, Mr bean का जब पहला एपिसोड शूट हो चुका था, लेकिन कैरेक्टर का नाम डिसाइड नहीं हो पाया था। इस शो के डायरेक्टर कैरेक्टर का नाम किसी सब्जी पर रखना चाहते थे और इसलिए सबसे पहला नाम मिस्टर कॉलीफ्लावर भी सोचा गया। जी हाँ दोस्तों, भले ही आपको ये नाम सुनकर थोड़ा अजीब लगे पर ये सच है। मिस्टर कॉलीफ्लावर के साथ साथ मिस्टर वाइट नाम को भी कंसिडर करने के बारे में सोचा गया, लेकिन आगे चलकर ये दोनों नाम कैंसिल करके Mr bean नाम को चूज कर लिया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस शो के सबसे पहले एपिसोड को ऑन एयर जनवरी उन्नीस सौ नब्बे को किया गया और सबसे पहले एपिसोड पर ही इसने इतना ज्यादा प्यार कि रातों रात लोग Mr bean के कैरेक्टर से भली भांति परिचित हो गए। बात अब अगर Mr bean की हो रही है तो क्या आपको पता है Mr bean शो को खुद रोवन एटकिंसन और उनके दोस्त रिचर्ड कर्टिस के साथ मिलकर लिखा था। खैर, आप में से बहुत से लोग ये सोचते हैं कि इस कार्टून में Mr bean का पूरा नाम क्या था। वैसे आपको पता है क्या था तो कमेंट सेक्शन में बताइए। खैर, आपका जवाब जो भी हो, लेकिन Mr bean के कार्टून के बीन का पूरा नाम खुद Mr bean था। हाँ दोस्तों, हैरान मत होइए, ये बात सौ आने सच है। आप भी सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा नाम रखा क्यों गया, तो ऐसे में आपको बता दें काफी ज्यादा फनी कार्टून है। अब ऐसे में कार्टून के डायरेक्टर कुछ ऐसा नाम चाहते थे जो बहुत ही आसानी के साथ लोगों के दिमाग में फिट हो जाए, और हुआ भी कुछ ऐसा। बड़े हो या छोटे, किसी को भी Mr bean बोलने में कोई दिक्कत नहीं आती।
दोस्तों, क्या आपको पता है Mr bean को एलियन बोला जाता है? कहते हैं रियल लाइफ में रोवन अपने बचपन में ठीक बिल्कुल Mr bean जैसी हरकतें करते थे और इसी वजह से इनके दोस्त और क्लासमेट इन्हें एलियन बुलाते थे। अपना स्कूल खत्म करने के बाद जब उन्होंने इस कार्टून के काम के बारे में सोचा तो उसमें भी वो एक एलियन ही थे। जी हाँ दोस्तों, चौंकिए मत, Mr bean सीरियल में ये एक एलियन ही थे जो धरती पर नहीं बल्कि दूसरे देश से आए थे। वो यहाँ पर नए होते हैं और इसलिए उन्हें कुछ पता ही नहीं होता, जिसकी वजह से Mr bean खुद को आए दिन किसी न किसी मुसीबत में डाल लेते हैं और बाद में अपने अजीबोगरीब हरकतों की वजह से वो खुद को उन प्रॉब्लम से बाहर भी निकाल लेते हैं। दोस्तों, सीरियल की बात छोड़िए कि आपने Mr bean की एनिमेटेड कार्टून को देखा है? अगर आपने उस कार्टून को देखा है तो आपको पता ही होगा कि उस एनिमेटेड कार्टून में Mr bean एक बार यू एफ ओ से दूसरे ग्रह पर भी गए थे और वहां पर एक नहीं बल्कि बहुत सारे Mr bean मौजूद थे। आपको भी लग रहा होगा कि हम आपसे झूठ बोल रहे हैं, लेकिन दोस्तों अगर आपको हमारी बातों पर यकीन नहीं हो रहा तो आप खुद एक बार इस एनिमेटेड कार्टून को देखिए और फिर हमें बताइएगा। रुकिए रुकिए, जा कहाँ रहे हो, अभी वीडियो खत्म नहीं हुआ दोस्तों। बस आप फटाफट से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये तो हुई बात सीरीज या कार्टून की, जिसकी वजह से Mr bean पूरी दुनिया में फेमस हो गए। लेकिन दोस्तों यकीन मानिए, इतनी इंटरेस्टिंग आपको ये सीरीज और कार्टून लगी थी ना, उससे ज्यादा इंटरेस्टिंग कहानी है इनकी रियल लाइफ की। यकीन नहीं आता तो बने रहिए हमारे साथ, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें, रोहन यानी Mr bean का जन्म जनवरी उन्नीस सौ पचपन में हुआ था। बात अगर इनके प्रोफेशन की करें तो ये कॉमेडियन और स्क्रिप्ट राइटर है। ये कितने ज़्यादा टैलेंटेड है इस बात का अंदाज़ा आप खुद इस बात से लगा सकते हो कि इन्होंने लोगों को बिना कुछ बोले और अपने तरीकों से, अपने हाव भाव से खूब हंसाया। सोचिए अगर आपके पास शब्द हैं तो आपको लोगों को हंसाना फिर भी थोड़ा आसान हो जाएगा, लेकिन जब बारी आपके एक्शन से लोगों को हंसाने की होती है तो ये मुश्किल ही नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा मुश्किल है। इनके फेस एक्सप्रेशन इतने ज़्यादा अच्छे हैं कि ये उससे ही लोगों को हंसा देते हैं। यही कारण है कि दोस्तों जिसकी वजह से इन्हें रबर फेस वाला आदमी भी बोला जाता है। आपको शायद नहीं पता, रियल लाइफ में इन्हें बहुत सारे डायरेक्टर्स ने अपने सीरियल और मूवी में लेने से ही मना कर दिया, क्योंकि लोगों के हिसाब से ना तो वो ज्यादा हैंडसम थे, ना ही उनके फेस एक्सप्रेशन उतने अच्छे थे। लेकिन यहाँ पर रियल Mr bean ने हार नहीं मानी। कहते हैं ना, जहाँ चाहा वहां राह। ऐसा ही कुछ रियल लाइफ Mr bean के साथ भी हुआ। जैसा हमने आपको पहले भी बताया, इन्होंने खुद ही अपने दोस्तों के साथ मिलकर Mr bean की कहानी को लिखा और फिर देखिए कमाल, ये हिट नहीं बल्कि सुपर हिट हो गए। इतने ज्यादा सुपर हिट कि बूढ़ा तो छोड़िए, बच्चा बच्चा इनका दीवाना हो गया। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दे, भले ही उन्होंने कभी किसी मूवी में किसी हीरोइन को नहीं बचाया और हीरो नहीं कहलाए, लेकिन रियल लाइफ में रोवन ने एक बार अपनी फैमिली की लाइफ को बचाया था। घटना दो हज़ार एक की है, जब रोवन और उनकी फैमिली परिवार जेट से केन्या जा रहे थे।
उसी यात्रा के दौरान प्लेन का पायलट बेहोश हो गया, जिसकी वजह से प्लेन धीरे धीरे नीचे की तरफ जाने लगा। और ये बात नोटिस की Mr bean ने और सीधे कॉकपिट में पहुंचे। उन्होंने बहुत कोशिश की कि पायलट उठ जाए, पर पायलट को होश नहीं आया। अब Mr bean ने कभी प्लेन तो उड़ाया नहीं था, बावजूद उसके उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और प्लेन को कंट्रोल करने की कोशिश भी की, और सिर्फ कोशिश ही नहीं बल्कि उसे वापस ऊंचाई पर ले आए। और सबसे अच्छी बात यह थी कि इसी दौरान पायलट होश में भी आ गया। फिर क्या दोस्तों, प्लेन बहुत सेफली लैंड भी हो गया और बड़ा हादसा होते होते टल गया। ये स्टोरी भले ही आपको कोई फिल्मों की कहानी जैसी लगे, लेकिन असल में घटना रोवन के साथ रियल में हुई है। आप में से बहुत से लोग Mr bean के बड़े वाले फैन होंगे। अगर है तो आप हमें जरा ये बताइए कि रोवन ने अपने करियर की शुरुआत कहाँ से की थी। सोचिए सोचिए और फिर बताइए। नहीं पता? कोई बात नहीं, हम किस लिए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, रोवन यानी कि Mr bean ने अपने करियर की शुरुआत बी बी सी के रेडियो पर एक शो के दौरान की थी। यकीन मानिए दोस्तों, इनका ये शो बहुत ही ज्यादा हंसने वाला था। बता दें कि इस बी बी सी के शो में वो फेमस फेमस पर्सनालिटी के इंटरव्यू लेते थे, लेकिन ये जो इंटरव्यू होते थे वो रियल नहीं बल्कि फेक होते थे। जी हाँ, उन बड़ी बड़ी फेमस पर्सनालिटी की जगह Mr bean खुद इंटरव्यू देते थे, वो भी काफी मजेदार तरीके से। ऐसा करने से इस शो में काफी ज्यादा कॉमेडी होती थी और शायद यही कारण था कि Mr bean का ये शो काफी ज्यादा हिट रहा। ऊंचाई के इस शिखर पर पहुंचे Mr bean की नेटवर्थ इनकम नौ सौ करोड़ रुपए है। Mr bean यानी कि एटकिंसन आठ हजार करोड़ रुपए की संपत्ति के मालिक है। रोवन एटकिंसन का नाम ब्रिटेन के सबसे अमीरों में शुमार किया जाता है। उनका स्टारडम बड़े एक्टर से भी कहीं ज्यादा है। Mr bean का लंदन में एक आलीशान महल है जिसकी कीमत करोड़ों में है। इतना ही नहीं दोस्तों, इसके अलावा रोवन एटकिंसन के पास दुनिया की सबसे महंगी कारों में शुमार मैकलोरेन एफ वन भी है। उन्नीस सौ नब्बे के शुरुआती दौर की बात करें तो मैकलोरेन एफ वन की कीमत थी पांच लाख चालीस हजार यूरो। वहीं अगर आज हम इस कार को ढूंढने या खरीदने निकलेंगे ना, तो आपको इसके लिए तकरीबन अस्सी से सौ करोड़ रुपए खर्च करने होंगे। अब आप खुद इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि रोवन कितने ज्यादा सक्सेसफुल हैं। दोस्तों, रोवन इतनी सफलता के बावजूद अपनी निजी जिंदगी के बारे में काफी कम बताते हैं। उन्होंने बहुत ज्यादा इंटरव्यू भी नहीं दिए क्योंकि वो काफी सालों तक हकलाने की प्रॉब्लम से पीड़ित थे। वो कई बार बी अक्षर से शुरू होने वाले शब्द नहीं बोल पाते थे और उन्हें बोलने से पहले कुछ समय के लिए रुक जाना पड़ता था। दोस्तों, चौदह एपिसोड के बाद भले ही Mr bean के शो को खत्म कर दिया गया, लेकिन याद में रह गए रोवन एटकिंसन। काफी टाइम बदला, शो बदले और एक से बढ़कर एक नए कैरेक्टर्स भी आए, लेकिन Mr bean जैसा जलवा कोई भी नहीं दिखा पाया। वैसे इतना कुछ जानने के बाद आपका एक बार Mr bean शो देखना तो बनता है। आप देखेंगे या नहीं, कमेंट सेक्शन में बताना। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी आज की ये वीडियो? वैसे आपको इनमें से किन चीजों के बारे में पहले से पता था, कमेंट सेक्शन में बताना। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपने बहुत ही इंजॉय की होगी। तो सोचिए मत दोस्तों, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलना।